नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे स्कूलों के बंद होने को लेकर, क्योंकि एक फैसला सरकार की तरफ से आया जिसमें कहा जा रहा है कि बहुत जल्द जो है स्कूलों को बंद किया जा सकता है। बिहार में शीतलहर को देखते हुए स्कूल बंद करने का फैसला लिया जा सकता है। पिछले दिनों हुई क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में यह कहा गया था कि कोरोना को लेकर अभी पैनिक स्थिति नहीं है, ऐसे में स्कूल बंद करने को लेकर कोई बड़ा फैसला नहीं लिया गया। हमने देखा था कि जब देश में सबसे पहले लॉकडाउन लगा था तो स्कूलों को सबसे पहले बंद किया गया था। ऐसे में अब प्रदेश में न्यूनतम तापमान 60 डिग्री सेल्सियस या फिर उससे नीचे हुआ तो स्कूल में सुबह की कक्षाएँ बंद कर दी जाएंगी। बता दें कि बिहार में न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि शीतलहर बढ़ने की आशंका है। अगर शीतलहर बढ़ा तो स्कूल बंद हो जाएगा। बिहार शिक्षा परियोजना के निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने इस आशय का आदेश सभी डीईओ को जारी कर दिया है। इधर शिक्षा विभाग ने जिलों को शीतलहर में उचित कदम समय रहते उठाने का निर्देश दिया है। यह भी कहा है कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक शीतलहर की स्थिति रहती है, इसलिए इस पर विभाग की नज़र है। इसी को देखते हुए निर्देश जारी किए गए हैं। प्रदेश में ठंड को देखते हुए यह भी कहा गया है कि अभी से ही स्कूलों में लंच के दौरान बच्चों को अधिक समय तक बाहर न खेलने दिया जाए। बच्चों को अधिक समय तक बाहर न खेलने दिया जाए। साथ साथ इसको लेकर जो कहा गया कि उन्हें ठंड लग सकती है, यानी कि सरकार की तरफ से जो बात कही गई है उसमें कहा गया कि स्कूलों को जो है बच्चे जो लंच के समय जो बाहर खेलते हैं उनको जो है अभी बाहर जाने की इजाज़त ना दी जाए। किसी बच्चे की तबीयत खराब हो सकती है तो उनके अभिभावकों को स्कूल की जानकारी तुरंत दे, ज़रूरत हो तो एम्बुलेंस की मदद ले, डॉक्टर से लगातार संपर्क में रखें और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने का भी जो है खास तौर पर निर्देश दिया गया है। प्रदेश में शनिवार से ही, यानी कि आज से ही बात कर लें तो पछुआ हवा जो है 15 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने का पूर्वानुमान है। इसकी वजह से प्रदेश में पारा जो है नीचे जा सकता है, यानी कि पारा जो है और नीचे गिर सकता है। अगर हम वर्तमान में पारे की बात कर लें तो 9 से 11 डिग्री के बीच में जो है बिहार में अभी वर्तमान में पारा बना हुआ है। अगले 48 घंटे में 3 डिग्री तक पारा नीचे जा सकता है। प्रदेश का न्यूनतम तापमान 9 से 11 डिग्री सेल्सियस के बीच में बनी हुई है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में सबसे ठंडा जो स्थान रहा वो पूसा रहा। यहाँ न्यूनतम तापमान जो है 7.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं गया में जो है 8.6 और पटना में न्यूनतम तापमान जो है 9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। प्रदेश में लगातार पारा नीचे गिर रहा है। प्रदेश में पारे को ध्यान में रखते हुए स्कूलों को बंद करने का फैसला जो है वह लिया जा सकता है, यानी कि पारा न्यूनतम तापमान जो है वो लगातार जो है वो नीचे गिर रहा है। और हमने अभी आपको बताया कि 9 से 11 डिग्री सेल्सियस जो है पूरे बिहार का तापमान है, एवरेज जो तापमान वो निकलकर सामने आया है। ऐसे में अब देखना है कि बिहार सरकार ठंड को लेकर, खास करके अगर हम स्कूली बच्चों की बात कर लें तो उसको लेकर कब बंद करने का जो है यह बड़ा फैसला लेती है। फिलहाल जो है सरकार ने कहा है कि अगर प्रदेश का तापमान जो है सात डिग्री या फिर उससे नीचे होता है तो हम स्कूलों को बंद करने का फैसला ले सकते हैं, या फिर जो है सुबह की जो कक्षाएं हैं उसमें कोई बदलाव किया जा सकता है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।